नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में खरगोश पालना काफी शुभ माना जाता है। खरगोश देखने में जितने सुंदर होते हैं उतने ही सुंदर खरगोश को पालने के फायदे भी होते हैं। खरगोश को लेकर सबसे बड़ी प्रचलित जो बात है वो ये है कि घर में खरगोश को लाने से आर्थिक समस्याएं दूर हो जाती हैं। अगर तो फ्रेंड्स, अगर आप आर्थिक समस्याओं से परेशान हैं तो वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में आपको खरगोश पालने चाहिए। इससे आपको आर्थिक समस्याओं से धीरे-धीरे छुटकारा मिल जाएगा। आपकी आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे दूर होती जाएंगी। दोस्तों, इसके अलावा भी खरगोश पालने के और भी बहुत फायदे होते हैं, जिनमें से एक बड़ा फायदा ये है कि खरगोश निगेटिव एनर्जी को भगा देते हैं। खरगोश पालने से घर की निगेटिव एनर्जी दूर होती है, घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है, घर में सुख शांति व समृद्धि आने लगती है। दोस्तों, आप, अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं और वे जल्दी-जल्दी बीमार पड़ते हैं या उनको बार-बार नजर लग जाती है, तो ऐसे में आपको अपने घर में खरगोश पालने चाहिए। खरगोश पालने से आपके बच्चे भी खुश रहेंगे और उन्हें बार-बार नजर भी नहीं लगेगी, जिससे वे बीमार भी कम पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको बच्चों को भी बार-बार नजर लग जाती है तो आपको भी अपने घर में खरगोश पालने चाहिए। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार खरगोश पालने का एक फायदा ये है, अगर आपकी कुंडली में किसी भी तरह का कोई भी दोष है या राहु से जुड़ी हुई कोई समस्या है तो आपको घर में काला खरगोश पालना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर कुंडली में किसी भी तरह की कोई समस्या है तो काला खरगोश पालना काफी शुभ माना जाता है। खरगोश पालने से ईश्वर की कृपा भी बरसती है। दोस्तों, खरगोश को लेकर ये भी मान्यता है कि खरगोश पहले से ही आपके परिवार पर आने वाले संकटों को भांप लेते हैं और उस संकट को अपने ऊपर ले लेते हैं। अगर घर में कोई खरगोश अचानक बीमार पड़ जाता है या मर जाता है तो ये माना जाता है कि घर पर कोई संकट आने वाला था जो आपके खरगोश ने अपने ऊपर ले लिया। खरगोश पॉजिटिव एनर्जी से भरपूर होते हैं। इन्हें पालने से घर में हर तरफ से पॉजिटिव एनर्जी का संचार होना शुरू हो जाता है। घर में खुशी का माहौल बना रहता है। वैसे भी खरगोश इतने ज़्यादा प्यारे होते हैं, अगर आप इनको अपने घर में पालते हैं तो इन्हें सिर्फ सोता हुआ देखने पर भी आपका मन बहुत खुश रहता है। तो इसी वजह से घर में तनाव कम, टेंशन का माहौल लगभग खत्म हो जाता है। इनके प्यारी प्यारी हरकतों से घर में हमेशा खुशनुमा माहौल बना रहता है। तो फ्रेंड्स, ये थे वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में खरगोश पालने के कुछ बड़े-बड़े फायदे जो हमने आपके साथ शेयर किए। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।